हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विवेक कुमार। आप सभी लोगों का crime ki kahani में हार्दिक स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे से होंगे। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। बेंगलुरु की एक कंपनी में सारे मुलाजिम अपना काम कर रहे थे। कंपनी के CEO और MD भी अपने अपने कमरे में मौजूद थे। तभी तीन लोग वहां आते हैं और तीनों कंपनी के MD के साथ करीब 20 मिनट तक मीटिंग करते हैं। फिर अचानक तीनों अपने साथ लाए गए तलवार और खंजर निकालते हैं और पहले कंपनी के MD और फिर CEO का बेरहमी से कत्ल कर देते हैं। फिर एक कातिल इस डबल मर्डर को लेकर अपने मैसेज के साथ एक इंस्टा रील बनाता है। आगे की कहानी आपको सिलसिलेवार तरीके से बताते हैं, जो आपको हैरान कर देगी। मशहूर अमेरिकी सीरीज बैटमैन के एक किरदार जोकर की तरह तैयार ही बेंगलुरु का एक नौजवान सोशल मीडिया पर 3 जुलाई को एक रील पोस्ट करता है। पोस्ट में वो अजीब से गेटअप में नजर आता है। उसका चेहरा सफेद है, आंखों के इर्द गिर्द काला रंग है और लाल रंग की शक्ल में मुंह से खून टपक रहा है। रील में वो लड़का कोलावेरी डी गाने के साथ अजीबोगरीब भाव भंगिमाएं बनाता दिखता है। नौ दिन बाद वही जोकर Instagram पर एक और पोस्ट डालता है। ये वही पोस्ट है। इस पोस्ट में वो लिखता है, इस ग्रह के लोग हमेशा चापलूस और धोखेबाज होते हैं, इसलिए मैंने इस ग्रह के लोगों को चोट पहुंचाई है। मैं केवल बुरे लोगों को चोट पहुंचाता हूं। मैंने कभी किसी अच्छे लोगों को ठेस नहीं पहुंचाई। कहानी में आगे बढ़ने से पहले crime ki kahani चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूले। इतना ही नहीं, इस पोस्ट के साथ साथ वो एक न्यूज़ क्लिप भी लगाता है। उस न्यूज़ क्लिप में शहर में हुए दो लोगों के कत्ल की खबर थी। कमाल देखिए कि कुछ देर पहले उन दो लोगों का कत्ल किसी और नहीं खुद इसी जोकर ने किया था। यानी खुद कत्ल किया और फिर खुद ही कत्ल का ऐलान किया और कत्ल की खबर भी पोस्ट कर दी। IT city bengaluru को दहला देने वाले डबल मर्डर का कनेक्शन सीधे मशहूर अमेरिकी कॉमिक सीरीज बैटमैन से जाकर जुड़ जाएगा, ये किसी ने भी नहीं सोचा था। लेकिन जब पुलिस ने शहर की एक IT company में हुए डबल मर्डर के मामले की तफ्तीश शुरू की तो कातिल के तौर पर जिस शख्स का चेहरा पुलिस के सामने आया, उसकी हकीकत जानकर खुद वर्दी वाले भी चौंक गए। ये शख्स डिटेक्टिव कॉमिक्स के बैटमैन सीरीज के एक किरदार जोकर से कुछ इस कदर प्रभावित था कि उसने अपना नाम ही jokerfelix रख लिया था और किस्से कहानियों का ये खूनी जोकर एक रोज सचमुच का खूनी जोकर बन गया। उसने एक आईटी कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर और CEO की तेजधार हथियारों से वार कर हत्या कर दी। पर अहम सवाल ये था कि आखिर उस जोकर ने दो-दो लोगों का कत्ल क्यों किया। सोशल मीडिया में पोस्ट किए गए इन रील्स के साथ शहर में हुए दोहरे कत्ल का क्या कनेक्शन था? क्या ये सिर्फ कोई दिमागी फितूर था या फिर इस कत्ल के पीछे कोई गहरी और भयानक साजिश छुपी है? तो इन तमाम सवालों का जवाब जानने के लिए सबसे पहले आपको बेंगलुरु में हुए दोहरे हत्या की वारदात को जानना और समझना जरूरी है। बेंगलुरु में एक इलाका है अमृताहल्ली। उसी अमृताहल्ली के पंपा एक्सटेंशन में मौजूद internet service provider company Aeronix media private limited का दफ्तर है। मंगलवार की दोपहर करीब साढ़े तीन बजे एरोनिक्स मीडिया प्राइवेट लिमिटेड के इस ऑफिस में काम के सिलसिले में कुछ लोग दाखिल होते हैं। वो सीधे कंपनी के सुप्रीम बॉस यानी MD सुब्रह्मण्यम फणींद्र के चैम्बर में पहुंचते हैं। उनके साथ करीब 20 मिनट तक मीटिंग करते हैं और मीटिंग खत्म होते होते कंपनी में आए ये गेस्ट अचानक सुब्रह्मण्यम फणींद्र पर चाकू और तलवार जैसे घातक हथियारों से हमला बोल देते हैं। तेजधार हथियारों के हमले से बुरी तरह जख्मी हो रहे सुब्रह्मण्यम फणींद्र अब जोर-जोर से चीखने लगते हैं। वो अपने सहकर्मियों को चिल्लाकर अपनी मदद के लिए बुलाते हैं। उनकी चीख सुनकर बगल के चैम्बर में बैठे कंपनी से चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर यानी CEO वीनू कुमार उनकी मदद के लिए दौड़े आते हैं और फणींद्र के चैम्बर का मंजर देखकर घबरा जाते हैं। हालांकि वो हिम्मत नहीं हारते और फणींद्र पर हमला कर रहे किरदारों को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन तब तक अगला नंबर उन्हीं का आ जाता है। अब तीनों फणींद्र को तड़पता हुआ छोड़कर वीनू कुमार की तरफ लपकते हैं और फिर उनका भी वही हश्र करते हैं जो हाल उन्होंने फणींद्र कुमार का किया है। चाकू और तलवार जैसे खतरनाक और धारदार हथियारों के हमले से अब वीनू कुमार की हालत खराब हो जाती है। वो भी चिल्लाने लगते हैं और बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ते हैं। तब तक MD के चैम्बर से आता शोर शराबा सुनकर कंपनी में काम कर रहे करीब 10 एम्प्लॉइज चैम्बर की तरफ भाग कर आते हैं।
लेकिन खून से सने हथियार लहराते हुए हमलावर सारे कर्मचारियों को दूर रहने की हिदायत देते हैं और फिर आराम से दफ्तर से बाहर निकलकर फरार हो जाते हैं। आनन फानन में कंपनी के कर्मचारी अब अपने हो जाता है। आनन फानन में बेंगलुरु की पुलिस मौका वारदात पर पहुंचती है और मामले की जांच शुरू कर दी जाती है। हालांकि इस वारदात को अंजाम देने वाला ये किरदार यानी jokerfelix जितना रहस्यमयी है, वारदात के पीछे की साजिश उतनी पेचीदा, क्योंकि एरोनिक्स मीडिया प्राइवेट लिमिटेड के कर्मचारी और दफ्तर में हुए दोहरे कत्ल के चश्मदीद आसानी से कातिल को पहचान लेते हैं और पुलिस को उसकी जानकारी देते हैं। ये कातिल कोई और नहीं बल्कि उसी कंपनी में काम कर चुका एक पूर्व कर्मचारी शबरीश उर्फ jokerfelix है, जिसने अपने दो और साथियों के साथ मिलकर इस वारदात को अंजाम दिया था। छानबीन में पुलिस को पता चलता है कि शबरीश और उसके साथी दफ्तर में बाइक पर सवार होकर पहुंचे थे और कंपनी के MD से बात करना चाहते थे। तीनों सीधे उनके कमरे में पहुंचे और उनसे लंबी बातचीत भी की, लेकिन मीटिंग का अंत खून खराबे से हुआ। एक के बाद एक कंपनी के दो सबसे बड़े अफसरों को मौत के घाट उतारने के बाद कातिल जोकर और उसके साथी आराम से बाइक पर बैठकर मौके से फरार हो गए। jokerfelix के बारे में सारी जानकारी जुटाने के साथ ही अब पुलिस उसकी और उसके साथियों की तलाश शुरू कर देती है। चूंकि वो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव है, पुलिस को भी उसकी तस्वीर हासिल करने में कोई दिक्कत नहीं होती और बड़े आराम से शबरीश की तस्वीरों के सहारे उसे ढूंढने लगती है। शबरीश का सोशल मीडिया प्रोफाइल भी शहर के अलग-अलग पुलिस थानों में सर्कुलेट कर दिया जाता है। हालांकि इतना सब कुछ होने के बावजूद कई घंटे तक पुलिस को उसका कुछ पता नहीं चलता। उधर इतनी भयानक वारदात को अंजाम देने के बाद भी शबरीश उर्फ jokerfelix सोशल मीडिया पर न सिर्फ एक्टिव नजर आता है, बल्कि एक के बाद एक कई रील्स और पोस्ट्स डालता है। अब तक IT कंपनी में हुए दोहरे कत्ल की ये वारदात bengaluru की लोकल मीडिया में सुर्खियां बनकर तैरने लगती है। हद तो ये है कि कातिल को इसके बावजूद अपने पकड़े जाने का डर नहीं लगता और वो उल्टा दोहरे कत्ल की इस खबर को मकतूल और कातिल यानी मारे गए MD फणींद्र सुब्रमण्यम और खुद अपनी तस्वीर के साथ सोशल मीडिया पर शेयर भी कर देता है। मानो खुद ही कत्ल करने के बाद उसका ऐलान कर रहा हो। इसी बीच वो सोशल मीडिया पर अपनी एक स्टाइलिश पिक्चर के साथ वो लाइनें लिखता है जिन्हें पढ़कर लगता है कि वो अपनी करतूत को सही ठहरा रहा हो। उसकी ये पोस्ट कहती है, इस ग्रह के लोग हमेशा चापलूस और धोखेबाज होते हैं।
इसलिए मैंने इस ग्रह के लोगों को चोट पहुंचाई है। मैं केवल बुरे लोगों को चोट पहुंचाता हूं। मैंने कभी किसी अच्छे लोगों को ठेस नहीं पहुंचाई। शबरिश उर्फ jokerfelix की पोस्ट और उसकी करतूत ये इशारा करती है कि वो कंपनी के MD और CEO से सख्त नफरत करता था। पुलिस की तफ्तीश में ये पता चला कि कंपनी में हुए कुछ मतभेदों के बाद उसने कंपनी छोड़ दी थी और इसके साथ खुद ही अपना काम शुरू कर लिया था। लेकिन चूंकि उसकी और उसकी पूर्व कंपनी यानी एरोनिक्स मीडिया प्राइवेट लिमिटेड के हित एक दूसरे से टकराते थे, वो MD फणींद्र सुब्रमण्यम और CEO वीनू कुमार को अपना दुश्मन मानने लगा था। आखिरकार पुलिस कई घंटों की मशक्कत के बाद शबरिश उर्फ jokerfelix, उसके साथ विनय रेड्डी और संतोष उर्फ सांतू तक पहुंच जाती है और उन तीनों को गिरफ्तार करने में कामयाब हो जाती है। लेकिन इनकी गिरफ्तारी के साथ ही जब तफ्तीश आगे बढ़ती है तो कहानी में एक नया ट्विस्ट आ जाता है। पता चलता है कि इस हमले के पीछे सिर्फ यही तीन लोग नहीं बल्कि एक और भी शख्स था जिसने इन तीनों को इस कत्ल और हमले की सुपारी दी थी। अब पुलिस इन तीनों की निशानदेही पर एक और ब्रॉडबैंड कंपनी जीनेट ब्रॉडबैंड के मालिक अरुण कुमार आजाद को बेंगलुरु के ही कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लेती है। पुलिस सूत्रों की माने तो ये शख्स मंगलवार और बुधवार की दरमियानी रात को फ्लाइट लेकर दिल्ली से बेंगलुरु पहुंचा था, लेकिन इससे पहले कि वो एयरपोर्ट से बाहर निकलता, पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। अब तक की तफ्तीश के मुताबिक उसी ने शबरिश उर्फ jokerfelix और उसके साथियों को बिजनेस राइवलरी के चलते इस कत्ल की सुपारी दी थी। सुपारी सिर्फ कंपनी के MD फणींद्र सुब्रमण्यम के कत्ल की दी गई थी, लेकिन चूंकि कंपनी के CEO वीनू कुमार ने कातिलों को रोकने और MD को बचाने की कोशिश की, कातिलों ने उसकी भी जान ले ली। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल crime ki kahani को Subscribe कर लीजिए। बेल आइकन दबाना न भूले। धन्यवाद।